Hello students, welcome to the future academy. We are here for a better future. Let's learn, let's start the video. So so, आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं स्टैंडर्ड टेन हो या नाइन्थ हो या ट्वेल्थ हो, कोई भी स्टैंडर्ड हो, लेकिन लेखन सेक्शन जो होता है आपका, जो लास्ट में आप लिखते हो, वो उस सेक्शन में आपको ऐसे पूछा जाता है, यानी कॉम्पो होते हैं, कहानी होती है, पत्र होता है। तो आज के इस वीडियो में आप स्क्रीन पर देख के ही समझ गए होंगे कि हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं kahanilekhan की। ओके, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि चार मार्क्स के लिए पूछा जाता है तो चार मार्क्स बहुत ही ज़्यादा होते हैं। अगर आप अच्छे से प्रेजेंट करते हो कहानी को, अच्छे से लिख पाते हो तो आपको आसानी से तीन या थ्री पॉइंट फाइव मार्क्स मिल जाते हैं। तो चलिए देखते हैं टॉपिक कौन सा है। यहाँ पे kahanilekhan में आपको यहाँ पे आ, मुद्दे दिए होंगे, यानी आपको टॉपिक दिए होंगे कि आपको इस अकॉर्डिंग कहानी को बनाना है। ओके, पॉइंट्स है ये। तो एक ज़मींदार है, बहुत से नौकर चाकर है उसके यहाँ, दिन प्रतिदिन खेती की आमदनी में घटते जाना, यानी उसकी खेती दिन प्रतिदिन घटती जाती है। मित्र की सलाह, रोज सुबह शाम खेत की सैर करो, जमींदार का खेत पर जाना देखना, कुछ नौकर गायब, कुछ चीजें गायब, आंखें खुलना, खुद काम में लग जाना, सभी में उत्साह, आमदनी बढ़ना। तो यहाँ पे आपको ये सब चीजें दी गई है कि कोई एक ज़मींदार है, उसके पास बहुत सारे ढेर सारे नौकर चाकर है, दिन प्रतिदिन उसकी जो खेती थी, उसके पास काफ़ी सारे खेत थे, तो खेती की जो आमदनी आती है, पैसे आते हैं, वो कम होते जा रहे हैं, बढ़ते नहीं हैं। तो यहाँ पे वो दुखी है उस बात को लेकर। तो एक दिन उसके यहाँ पर एक मित्र आता है, मित्र उसके यहाँ पे रुकता है और वो कुछ सलाह देकर जाता है कि रोज सुबह शाम खेत की सैर किया करो, वहां पे जाओ देखो। जमींदार को खेत पर उसकी बात मानकर वो चला जाता है खेत पर और वहां पर जाकर देखता है कि कुछ नौकर गायब है, कुछ चीजें भी गायब है उसकी। तो वहां पे उसकी आंखें खुल जाती है और वो समझ जाता है, खुद काम में लग जाता है फिर, और सभी में उत्साह आता है, नौकर भी उत्साहित हो जाते हैं, वो भी उत्साहित है, और इस तरह से आमदनी बढ़ती है उसकी। तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि खुद काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, ये टॉपिक पे यही आपको समझ में आ रहा है कि एक तो आपको खुद से काम, अपना काम खुद से करना चाहिए, तभी सब लोग आपके साथ जुड़ जाते हैं। अगर आप ही आलसी होके बैठे रहेंगे तो कोई कुछ नहीं करेगा। ओके, आप ही उसको मोटिव, आप मालिक है तो आप उसको मोटिवेट, सबको मोटिवेट कर रहे हो। अगर आप ही आलस करोगे तो सब लोग ऐसे वैसे हो जाएंगे। सो ये यहाँ पे आपको शीर्षक बनाना होता है, तो शीर्षक यहाँ पर यही होता है कि अपना काम खुद से करना चाहिए। ओके, तो हम यहाँ पे हमारा शीर्षक लिख लेते हैं। चलिए, जहाँ श्रम वहाँ संपत्ति। पहले तो हम ये लिख सकते हैं क्योंकि जहाँ पे मेहनत होती है वहाँ पे ही पैसे आते हैं, मेहनत के बगैर पैसे किसी को नहीं मिलते। ओके, हम लोग काफ़ी सारे लोगों को देखकर इंस्पायर हो जाते हैं और फिर सोचने लगते हैं कि यार यार इसके जैसे पैसे मेरे पास होते तो कितना अच्छा होता। पर उसने कितना हार्डवर्क किया है उसके पीछे वो हम देखते नहीं हैं। तो ये ज़्यादा ज़रूरी है कि जहाँ पे श्रम है वहीं पे ही संपत्ति है, अदरवाइज संपत्ति होती नहीं है। ये बात हमेशा याद रखो। और नेक्स्ट आप इसके अलावा आप लिख सकते हो कि अपना काम खुद करो, यानी आप अपना काम खुद से करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको इंस्पिरेशन मिलती रहेगी, आप वहाँ पे जाते रहोगे, देखते रहोगे तो काम भी अच्छे से होता रहेगा। ठीक है, किसी के भरोसे नहीं बैठना चाहिए, ये यहाँ पे है मेन। तो अब चलिए कहानी लिखना स्टार्ट करते हैं। कनकपुर में एक बड़ा जमींदार रहता था। टॉपिक जैसे हैं वैसे मुद्दे आपको पॉइंट्स जो दिए उसके अकॉर्डिंग हम चलेंगे। ये कनकपुर में एक बड़ा जमींदार रहता था, उसके पास बहुत सी जमीन जायदाद और कई नौकर चाकर थे। उसके पास काफी ढेर सारी जमीन थी, उसके पास पैसे भी थे और नौकर चाकर भी थे। उसकी खेती भी कम न थी, यानी वो जितनी उसके पास खेती थी या फिर उसकी जो खेती या अनाज जो पकता था वो कम नहीं था। कई नौकर खेती के का, काम में लगे हुए थे, फिर भी खेती में सदा घाटा ही घाटा रहता था। काफी सारे नौकर उसने खेत में लगाए हुए थे, लेकिन फिर भी प्रॉफिट नहीं हो रहा था। दिन प्रतिदिन उसकी खेती की आमदनी घटती घट रही थी या घटती जा रही थी, इसलिए जमींदार बहुत चिंतित रहता था। अब उसको वो टेंशन होने लगा है कि क्यों यार ऐसा हो रहा है कि मैंने मेरे खेत भी ज़्यादा है, मैं पैसे भी उसमें लगा रहा हूँ, अच्छे से उसके लिए बीज लाता ला रहा हूँ, औजार सारे टेक्निकल लेकर आ रहा हूँ, नौकर भी काफ़ी सारे मैंने वहाँ पे रखे हुए, तो फिर क्यों यहाँ पे इनकम कम हो रही है। तो फिर एक दिन उसका एक मित्र उससे मिलने आया, उसका एक फ्रेंड उसको मिलने आता है। भोजनादि के बाद दोनों मित्र, अब यहाँ पे दोनों भोजन करते हैं, उसके बाद दोनों मित्र बैठते हैं साथ में। ओके, सो यहाँ पे गपशप लगाते हुए बैठे थे दोनों मित्र, खाना खाने के बाद बैठे थे। जमींदार के चिंतातुर मुख को देखकर मित्र ने उसका कारण पूछा। यहाँ पे वो टेंशन में है तो उसको टेंशन में देखकर उसके फ्रेंड ने पूछा कि क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है। जमींदार ने सारा हाल कह सुनाया। तब उस मित्र ने जमींदार से कहा, हर रोज सुबह शाम खेत की सैर किया करो। तो यहाँ पे अब वो मित्र जब वो सुनता है कि क्या प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे उसको समझ में आ रहा है, तो उसको सलाह देकर देता है कि भाई एक काम कर, तू हर रोज सुबह शाम जाया कर, घर पे बैठा रहता है, इससे अच्छा कि एक राउंड लगा के आया कर, तुम्हारी आमदनी अवश्य बढ़ जाएगी। और वो उसको दिलासा भी दिलाता है कि इस ऐसा करने से तुम्हारी आमदनी अवश्य बढ़ जाएगी। तो फिर क्या होता है कि जमींदार को ये बात सुनकर थोड़ा सा आश्चर्य तो होता है, पर उसने मित्र की सलाह मान ली। दूसरे दिन वो वहां पे पहुंच जाता है जहाँ पे उसका खेत है, इस खेत खलियान है। तो वो दूसरे दिन सुबह खेत पर पहुंची पहुंचते ही उसने देखा कि कुछ नौकर गायब है, कुछ बैठे बैठे गप्पे लगा रहे हैं, खेती के कई औजार भी गायब हो गए थे। यह हाल देखकर सारी बात जमींदार की समझ में आ गई। उस दिन से वह रोज सुबह शाम खेतों पर जाने लगा और खुद भी नौकरों के साथ साथ काम करने लगा। ये जरूरी है, ओके। यहाँ पे यही समझाया है कि अगर वो जाता ही नहीं है तो वहां पे किसी को क्या पड़ी होगी। अगर आपने कोई ऑफिस खोली है और आप वहां के बॉस हैं, एम्प्लॉय आ रहे हैं सुबह शाम, तो एम्प्लॉय के पहले आपको पहुंचना पड़ेगा ताकि आप देख सको कौन लेट आ रहा है, कौन सही टाइम पे आ रहा है। तो वो मार्केबल चीज़ होती है। अदरवाइज आप जाओगे नहीं तो कोई दस बजे आने के बजाय वो बारह बजे आएगा, कोई एक बजे आएगा, अपने मूड से आएंगे। और काम भी हो रहा है या नहीं हो रहा है वो आपको देखना पड़ेगा, तभी आपकी कंपनी चल पाएगी, आपका काम हो पाएगा। तो खेती में भी सेम टू सेम वैसा ही है। अगर मजदूर आ रहे हैं तो उससे पहले आपको वहां पे जाना पड़ेगा, आप उनको गाइड करोगे। अगर आपकी, आपके प्रेजेंट में काम बहुत अच्छे से होगा, अगर आप वहां से चले जाओगे तो वो लोग रिलैक्स हो जाएंगे और कुछ काम करेंगे नहीं। तो यहाँ पे वो जाता है तो उसको पहुंचते ही ये सब देखकर उसके दिमाग में दौड़ने लगता है। काफी सारे नौकर आए नहीं हैं, कुछ बैठे हैं गप्पे लगा रहे हैं, काफी सारे औजार भी गायब हो गए क्योंकि वो लोग बेच देते हैं उसको। ओके, ये सब देखकर उसको समझ में आ रहा है कि यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रही है। और उसी दिन से उसने हर रोज जाना स्टार्ट कर दिया। वो भी काम करने लगा, नौकरों के साथ साथ वो भी काम करने लग जाता है। ओके, खुद जमींदार को अपने साथ साथ काम करते हुए देखकर यहाँ पे बाकी सारे लोग जो हैं वो भी खुश हो जाते हैं। तो अपने साथ काम करते हुए देखकर सभी नौकरों में, नौकर चाकरों में उत्साह की लहर दौड़ गई। अभी सब ठीक से काम करने लगे, थोड़े समय में ज्यादा काम होने लगा, यानी बहुत कम वक्त में ज्यादा टाइम काम होने लगा है। अभी उसको दिखाई दे रहा है कि लोग काम कर रहे हैं। जमींदार की आमदनी भी बढ़ने लगी, यहाँ पे उसको प्रॉफिट होने लगा। तो यहाँ पे उसको समझ में आ गया कि दिक्कत कहाँ पे थी। ओके, तो यहाँ पे पूरी कहानी खत्म होती है। लास्ट में हमें बोध लिखना होता है, तो बोध हम ऐसे लिख सकते हैं कि स्वयं पसीना बहाए बिना संपत्ति की आशा रखना व्यर्थ है। अगर आप ऐसा सोचते हो कि मेरे पास पैसा है मैं इन्वेस्ट करूंगा, हाँ शेयर मार्केट और ऑनलाइन जो ट्रेडिंग करते हैं और कहीं कहीं पर इन्वेस्ट करना वो अलग है, लेकिन अगर आपकी खुद की कोई कंपनी, खुद का कोई शॉप, खुद का कोई फार्म हो या कुछ भी हो जो आप खुद से करना चाहते हो, अगर ऐसे आप करने वाले हो तो वहां पे आपको पसीना बहाना पड़ेगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उसके बगैर पैसे आएंगे ये आशा रखना व्यर्थ है। ओके, अपना कारोबार नौकरों के भरोसे कभी नहीं छोड़ना चाहिए। ये जो रिलायंस है या फिर अदानी है या फिर टाटा कंपनी है, तो उसके मालिक घर पे बैठे नहीं रहते, वो भी सुबह जल्दी उठ के फ्रेश होकर चले जाते हैं ऑफिस पे और सारा वॉच रखते हैं कि क्या क्या कहाँ पे क्या हुआ, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, सब कुछ वो देखते हैं, तभी तो वो आगे बढ़ पाते हैं। अदरवाइज वो भी सोचे कि यार इतने पैसे तो बहुत हो गए, अब बैठो शांति से घर पे और नहीं करना है, तो वो धीरे धीरे कम होता जाएगा फिर, क्योंकि अगर आप वहां पे खड़े नहीं रहोगे तो बाकी आपके नीचे काम करने वाले लोग भी आलसी ही हो जाते हैं।
तो यहाँ पे बहुत सबसे अच्छा यहाँ पे यही है कि पसीना बहाए बिना संपत्ति की आशा रखना व्यर्थ है और अपना कारोबार जो होता है वो नौकरों के भरोसे कभी नहीं छोड़ना चाहिए। तो ये थी पूरी हमारी कहानी। हमने यहाँ पे समझ लिया है कि क्या कहना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही पॉइंट्स दिए होंगे, kahanilekhan के मुद्दे दिए होंगे, उसके अकॉर्डिंग आपको चलना है और उसके अकॉर्डिंग आपको कहानी लिखनी है। I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। देख, वीडियो देखने के लिए और अब तक हमारे चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। And this is a future academy. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए वीडियो के साथ, नए एक अलग टॉपिक के साथ। तब तक take care all of you, bye bye.